डिजिधन योजनेचा लकी ड्रॉ समारंभ सुरू आहे. पंतप्रधान मोदींच्या हस्ते दर दिवशी 15,000 नागरिक या योजनेअंतर्गत लकी ड्रॉ जिंकू शकणार आहेत. 14 एप्रिलला एक मेगा ड्रॉ निघणार आहे अशी माहिती आता मोदींनी दिली आणि आत्ता या क्षणाला भीम नावाचं ॲप्लिकेशन देखील लॉन्च करण्यात आलं.
क्रिसमस के दिन भारत सरकार ने एक गिफ्ट की शुरुआत की थी और उसके तहत आने वाले 100 दिन तक प्रतिदिन 15,000 लोगों को लकी ड्रॉ के माध्यम से 1,000 रुपया इनाम में मिलने की योजना। और ये उसके लाभार्थी वो लोग हैं जो डिजिटल टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए एक ग्राहक के बतौर खरीदी करते हैं, 50 रुपये से ज्यादा और 3,000 रुपये से कम, ताकि इनाम गरीबों को मिले। 100 दिन में लाखों परिवारों में इनाम जाने वाला है। और ड्रॉ होने के 3 दिन के बाद बैंक के लोग उसमें से नाम कौन है वो निकाल देते हैं। जो पहले दिन ड्रॉ हुआ था उसमें जिनको इनाम लगा था उसमें से 4 लोगों को मुझे आज अपने हाथों से इनाम देने का अवसर मिला। आज 30 तारीख को लकी ग्राहक योजना के साथ साथ डी धन व्यापार योजना का भी ड्रॉ हुआ। यह सप्ताह में एक दिन हो रहा है, आज पहला था।
और उसमें उन व्यापारियों को प्रोत्साहन देने की योजना है कि जो अपनी दुकान में ग्राहकों को डिजिटल पेमेंट के लिए प्रेरित करें, उनको समझाएं, वो व्यवस्था दें। और 14 अप्रैल बाबा साहब आंबेडकर जी की जन्म जयंती पर एक मेगा ड्रॉ होगा जिसमें करोड़ों रुपयों के इनाम दिए जाएंगे। जिन लोगों को इस लकी ड्रॉ में इनाम मिला है उनका मैं अभिनंदन करता हूं, लेकिन मैं उनका आभार भी व्यक्त करता हूं क्योंकि उन्होंने झारखंड जैसे छोटे गांव में रहने वाले किसी छोटे नौजवान ने इस टेक्नोलॉजी को आत्मसात किया, इस टेक्नोलॉजी का उपयोग किया, महिलाओं ने उपयोग किया और इसलिए देश में जो लोग इसके साथ जुड़ रहे हैं वो एक प्रकार से उज्जवल भारत की नींव मजबूत करने का काम कर रहे हैं और इसलिए मैं इन सबका अभिनंदन करता हूं, को बधाई देता हूं। आज एक और काम हुआ, मेरी दृष्टि से यह सबसे महत्वपूर्ण काम हुआ है और वो हुआ है, एक नई ऐप लॉन्च की गई है जिसका नाम रखा है भीम। बहुत कम लोगों को मालूम होगा, जिस महापुरुष ने हमें संविधान दिया वो डॉक्टर भीमराव आंबेडकर, अर्थशास्त्र में उनकी निपुणता ये उनकी सच्ची पहचान थी। और उन्होंने आज से करीब 80-90 साल पहले भारत का रुपया उस पर थीसिस लिखी थी और मुद्रा नीति कैसी हो, उस समय जब अंग्रेजों का शासन था, भीमराव आंबेडकर ने विश्व के सामने भारत की मुद्रा नीति के संबंध में एक नएपन से अपने विचारों को प्रस्तुत किया था। और आज हम लोग जिस रिजर्व बैंक की चर्चा करते हैं, आरबीआई की बात करते हैं, डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर ने जो थीसिस लिखी थी उसी के प्रकाश में से विचार लेकर के ये रिजर्व बैंक का जन्म हुआ था। इतना ही नहीं, आजाद भारत में हमारे जो फेडरल स्ट्रक्चर है, राज्य और केंद्र के बीच आर्थिक व्यवस्था कैसे चले, पैसों का बंटवारा कैसे हो, इसके लिए जो फाइनेंस कमीशन की कल्पना हुई है, यह भी बाबा साहब आंबेडकर, भीमराव आंबेडकर के विचारों का परिणाम है। कहने का तात्पर्य यह है कि भारत की मुद्रा व्यवस्था में, भारत की सेंट्रल बैंक की कल्पना में, भारत के फेडरल स्ट्रक्चर में, अर्थव्यवस्था के संबंध में किसी एक महापुरुष का स्पष्ट दर्शन था, उत्तम से उत्तम योगदान था, तो उस महापुरुष का नाम है डॉक्टर भीमराव आंबेडकर।